Dear student, we have to discuss about the integrated curriculum. हम इंटीग्रेटेड करिकुलम की बात कर रहे हैं और इंटीग्रेटेड करिकुलम के अंदर जो हमने पहली बात की है वो हमने वैल्यूज़ की बात की है, और हमने वैल्यूज़ के अंदर जो है ना कल्चरल डाइवर्सिटी की बात की है। हमने दो कल्चर जो है वो डिफाइन किए, एक प्रेजेंट एक फ्यूचर। हमारा जो यंग लर्नर है it is the part of the present, लेकिन ये उसके साथ साथ आने वाला फ्यूचर है। उसके साथ जो सोसाइटी एग्जिस्ट कर रही है वो प्रेजेंट है, जो कल को पास्ट हो जाना है। यूँ समझ लें इस वक्त प्रेजेंट में दो कल्चर हैं, एक कल्चर जिसने कुछ अरसे बाद पास्ट में चले जाना है, एक कल्चर जिसको हम ट्रेन कर रहे हैं वो हमारे फ्यूचर में कन्वर्ट हो जाएगा। हमारा जो फोकस है वो हमारा यंग लर्नर है। यंग लर्नर के अंदर जो है हमारा जो इश्यू है वो सस्टेनेबिलिटी है। उस सस्टेनेबल सोसाइटी के लिए हमारे पास ज़रूरी है कि हम एक इंटीग्रेटेड करिकुलम को मुतारिफ़ कराएं। वो करिकुलम जो थ्योरेटिकल पार्ट जो है वो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट के साथ अलाइन हो। वहाँ हमने पहली जो बात की थी, जो पहला हमारा इशू आया था वो ये था कि कल्चरल डाइवर्सिटी जो है उसको उसने कैसे एड्रेस करना है। जब वो पढ़ेगा, उसकी मैंने आपको एग्जांपल पहले भी दी थी, दोबारा देना चाहूँगा। वो पढ़ रहा है कि रिश्वत लेना और देना बुरी बात है, सोसाइटी में जा रहा है वो कहते हैं जी रिश्वत के बगैर काम नहीं हो रहा, यहाँ गैप है, ये कल्चर डाइवर्सिटी है। यंग लर्नर की ये सोच है, जो हमारे पास एग्जिस्टिंग है उनकी ये सोच है। यहाँ पे उसने ना तो प्रॉब्लम क्रिएट करनी है सोसाइटी के अंदर, ना ही वहाँ पे उसने कोई कल्चरल डाइवर्सिटी के एड्रेस को जो है किसी और तरीके से एड्रेस करना है, बल्कि उसको एज ए यंग लर्नर उसको एक्सेप्ट करना है और अपने आप को सस्टेन करना है। दूसरी जो कैपेसिटी है हमारे पास to contribute the sustainable future, provide them range of the benefits.
including the healthy planets. अब देखें, जो क्वालिटी लाइफ के बारे में बात करते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ की बात करते हैं, तो इसके ऊपर उसको अंडरस्टैंड करवाने की ज़रूरत है। अभी आप देखें, टेक्नोलॉजी के लिहाज से हमारी बहुत सारी चीज़ें चेंज होती चली जा रही। हम टेक्नोलॉजी की वजह से चीज़ों को कन्वर्ट करते चले जा रहे हैं। हम एक आइडिया लेके चल रहे हैं और वो हमारा आइडिया है क्वालिटी ऑफ लाइफ के ऊपर। अच्छा, उसके दो फ़ायदे हैं। एक तो फ़ायदा ये है कि जितनी तेज़ी से हम चेंज हो रहे हैं, सोसाइटी चेंज हो रही है और टेक्नोलॉजी ओरिएंटेड होती चली जा रही है, हमारा यंग लर्नर जो है वो उसके साथ मोस्ट अलाइन है, और हमारे जो दूसरे लोग हैं जो यंग लर्नर नहीं है या समझने के जो हमारा प्रेजेंट इस वक्त चल रहा है वो उतनी स्पीड के साथ अलाइन नहीं हो पा रहा। तो इसका मतलब ये हुआ, हम अगले चंद सालों में ये सोसाइटी जो है इसके तमाम जो काम है वो यंग लर्नर के हैंड ओवर करने में मजबूर हो जाएंगे। मैं उसकी आपको एक एग्जांपल देना चाहता हूँ और टीचिंग के हवाले से देना चाहता हूँ कि देखें, राइटिंग बोर्ड से एक टीचिंग शुरू हुई थी। टीचर आता था, एक ब्लैक बोर्ड होता था, वहाँ पे वो लिखता था। वहाँ से राइटिंग बोर्ड्स पे चला गया, वहाँ से ट्रांसपेरेंसीज के ऊपर चला गया, वहाँ से वो मल्टीमीडिया के ऊपर चला गया, वहाँ से वो ऑनलाइन रिसोर्सेज के ऊपर चला गया। अब देखें, ये आम चेंज नहीं है। अब फ़र्ज़ करें एक टीचर से 60, 55, 60, 70 इयर्स का है, उसकी एज है, और वो उतनी रैपिडली अपने आप को चेंज नहीं कर पाया जिस अंदाज में उसको चेंज करना था। अब उसको रिसोर्सेज ऑनलाइन मिलने हैं और अगर वो इंटरनेट से फेमिलियर नहीं है तो वो समझ लें कि सोसाइटी के जो नए पैराडाइम्स हैं उनके अंदर वो फिट इन नहीं।
बिल्कुल यही मिसाल जो है हमारी पूरी लाइफ के साथ अटैच है। टेक्नोलॉजी की वजह से हमारी पूरी लाइफ के अंदर ऐसी चेंजेस आ रही हैं। ये तो मैंने आपको एक एग्जांपल दी और वो एग्जांपल मैंने दी है टीचिंग के हवाले से। आप बहुत सी अदर चीज़ों को देखें, जैसे बिज़नेस के हवाले से अगर मैं आपको मिसाल दूं तो कैश रजिस्टर के ऊपर काम करने वाला जो शख्स है, अब उसकी काउंटिंग, उसका अंदाज़ वो बिल्कुल डिफरेंट हो गया है। अगर उसको बिज़नेस की दुनिया में ऑनलाइन बिज़नेस से अवेयरनेस नहीं है, ऑनलाइन दुनिया से उसको पता नहीं है, तो वो अपने बिज़नेस को रन नहीं कर सकता। इसका मतलब ये है कि अगर हम एक फोकस कर लें एक लिंकेज के ऊपर कि हमारी ये जो प्लेनेट है और इसके ऊपर जो हमने क्वालिटी ऑफ लाइफ लेके आनी है, उस क्वालिटी ऑफ लाइफ के अंदर जो हमने standard SDGs, sustainable development goals बना दिए हैं, उन बिना उनको आप लिंक कर दें यंग लर्नर के साथ, यंग लर्नर को अवेयरनेस दे दें क्वालिटी ऑफ लाइफ के साथ, और उस क्वालिटी ऑफ लाइफ के अंदर जो वैल्यू सिस्टम होगा वो वैल्यू सिस्टम होगा जो डिक्लेयर हो गया हुआ है हमारे पास एसडीजीज के अंदर। अब देखें, एक पार्ट ये है जो हमारा करिकुलम का कंटेंट का हिस्सा बनेगा जहां उनको पढ़ाया जाएगा। दूसरा पार्ट ये बनेगा कि जहां उनको प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर जो प्रैक्टिकम चीज़ें हैं उनके साथ उसको अलाइन किया जाएगा। तो इस इंटीग्रेटेड करिकुलम के ज़रिए उनकी जो डेवलपमेंट होगी वो डेवलपमेंट के साथ सस्टेनेबिलिटी भी आएगी।